इस एफएमसीजी लीडर में, जो भारत में आप कह सकते हैं सबसे बड़ी एफएमसीजी कंपनी है, उनकी तरफ से दो बड़े ऐलान हुए दोस्तों, या आप कह सकते हैं उन्होंने दो बड़ी घोषणाएं की हैं। एक कि एक नए बिजनेस की ओर आगे बढ़ रहे हैं दोस्तों, एक्सपैंड कर रहे हैं, आगे नहीं बढ़ना चाहिए, बोलना चाहिए कि वो ऑलरेडी इस बिजनेस में काफ़ी बड़े इनके पास ब्रांड्स हैं, उनके जो ब्रांड को और एक्सपैंड कर रहे हैं, एक नई होराइजन की ओर ले जा रहे हैं। प्लस हंड्रेड करोड़ का कह सकते हैं आप आने वाले समय में डी टू सी बिजनेस में कंपनी कह रही है कि वो इस प्रकार के स्टेप्स उठाएगी कि इन्हें हंड्रेड करोड़ का रन रेट मिले इनके रेवेन्यू में। और एचयूएल को लेकर के आने वाले समय में एनालिस्ट क्या कह रहे हैं, कोटक सिक्योरिटीज़ ने किस तरह के उनको टारगेट दिए हैं दोस्तों, और HUL as a whole company आखिर में प्लान क्या कर रही है, क्योंकि इनके कॉन्फ्रेंस कॉल और आप कह सकते हैं जो बयान निकल के आए हैं हाई मैनेजमेंट की तरफ से, वो इस बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि कंपनी अब दोस्तों कुछ अलग स्ट्रेटजीज लाने की कोशिश कर रही है और आने वाले समय में आप इसका असर इनके मोड ऑफ बिजनेस में भी देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है AmitabhMishra और आज बात करने वाला हूं एचयूएल यानी कि हिंदुस्तान यूनिलीवर की। सबसे पहली बात, आखिर ये कौन से ब्रांड है जिसको एचयूएल एक्सपैंड करने वाली है। देखिए, इनका जो ब्रांड आपको पता होगा जो डोमेक्स है, ठीक है, डोमैक्स जो क्लीनिंग के लिए आता है, हाउस होल्ड क्लीनिंग के लिए प्रोडक्ट्स ये पेश करते हैं, चाहे वो डोमैक्स हो गया, सर्फ एक्सेल आपने सुना होगा, और ठीक है, और इन तमाम प्रोडक्ट्स को दोस्तों, और कंफर्ट जो आता है, कंफर्ट जो कपड़ों के लिए आता है, इन प्रोडक्ट्स को कंपनी और एक्सपेंड करने वाली है और जो क्लीनिंग है उसे कमर्शियल यूज सेल करने के लिए अपने आप को कह लीजिए आगे बढ़ाने वाली है। तो ये कमर्शियल यूसेज क्या होता है, देखिए जो हॉस्पिटैलिटी सेक्टर होता है यानी हॉस्पिटल्स को, चाहे educational इंस्टीट्यूट्स को हो गया, और ऐसी तमाम जगहों पे जहाँ पे कह लीजिए कमर्शियल वे पे चीज़ें यूज़ की जाती हैं साफ़ सफाई की, उसके प्रोडक्ट्स को लेकर के कंपनी अपने जो ब्रांड्स है उसे एक्सपैंड करने वाली है। ऐसा कंपनी ने कहा है कि आने वाले समय में कंपनी इन सेक्टरों पे बढ़ने वाली है और काफ़ी ज़्यादा फोकस रहेगा इनमें, और इसके कारण इनके जो कस्टमर है आप कह सकते हैं, और जो इनका जो फुटप्रिंट है वो किन क्षेत्रों में आएगा। देखिए, जैसे मैंने कहा हॉस्पिटैलिटी सेक्टर हो गया, किचन क्लीनिंग हो गया, वहाँ पे जो साफ़ सफाई की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ जो बाथरूम क्लीनिंग, इन सब की ज़रूरत पड़ती है, प्लस आपके लिए जो बड़े-बड़े एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स होते हैं और भी बड़ी-बड़ी जो कमर्शियल प्लेसेस होती हैं, वहाँ पे इनके प्रोडक्ट्स को ये कह सकते हैं आप एक ऐसे वे में प्रोड्यूस करेंगे जहाँ पे इनको ये डायरेक्ट सेल कर सकें, वो भी बहुत कॉम्पिटिटिव रेट्स में। तो और ये देखिए कमर्शियल वे यानी बहुत बड़े बड़े ऑर्डर्स आने के चांसेस रहेंगे। तो जहाँ बड़े ऑर्डर्स रहते हैं वहाँ पे प्राइसिंग को लेकर के कह लीजिए काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन रहता है और ऐसे सेक्टर्स में लोग बड़े ब्रांड्स को लेते हुए आप देखते होंगे कि ऑल्टरनेट ब्रांड को देखते हैं जो कीमतें कम देते हो। तो इस चीज़ को एचयूएल ने समझा होगा, इसीलिए अब उनका जो नेक्स्ट फेज है जहाँ पे वो फोकस करने वाले हैं वो उन सेक्टर्स पे जहाँ कमर्शियली यूज़ किया जाए चीज़ों को और वहाँ डायरेक्ट सेलिंग करते हुए जो प्राइजेस है उसे बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव रखा जाए और जो एक मार्केट क्षेत्र जो छूट रहा है वो भी अब इनके अंडर आए। क्योंकि देखिए डोमैक्स, सर्फ, कंफर्ट ये हाउस होल्ड नेम है, घर में लोग इनका काफ़ी ज़्यादा उपयोग करते हैं। आपने देखा होगा चाहे वो सर्फ एक्सेल हो चाहे डोमैक्स क्लीनर हो, इनका हम उपयोग करते हैं। लेकिन जब आप कमर्शियल यूज़ में जाते हैं तो आपको पता होगा लोग चीपर ऑल्टरनेट देखते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। तो इस चीज़ को देखते हुए कंपनी ने बहुत ज़्यादा फोकस करने की बात कही है कि भाई हम जो है ना अब कमर्शियल यूज़ में जाएंगे और जो क्षेत्र हैं जैसे आप कह सकते हैं हॉस्पिटैलिटी, एजुकेशनल और ऐसे तमाम कमर्शियल इंस्टीट्यूट वहाँ पर जा कर के देखेंगे, ठीक है। और आप देखिए इसके लिए उन्होंने इनके पास, अगर आपको पता ना हो, इनके पास एक सेपरेट चैनल भी है दोस्तों, क्या जिसे आप कह सकते हैं, जिनका जो नाम है इनका यूनि, यूनिलीवर प्रोफेशनल, यूनिलीवर प्रोफेशनल जो इन्होंने 2018 में ओपन किया था। इस पूरे का काम ही यही होता है, जो प्रोफेशनल हो आप कह सकते हैं, जो इन तमाम प्रकार के एरियाज में कह लीजिए डील करते हो, उनके लिए एक सेपरेट एंटिटी है जहाँ पे ये काम किया जा सके और, और भी अन्य चीज़ें जो कह लीजिए प्रोफेशनलिज्म को लेकर के बढ़ावा देती हूँ, इसमें काम होता है। तो यूनिलीवर प्रोफेशनल जो 2018 में इन्होंने ओपन किया था उसके थ्रू ये काम होगा, यानी कि एक और क्षेत्र में एचयूएल काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से आने वाली है। अब बात करता हूँ एचयूएल जो नेक्स्ट फेज में है, और ये फेज बहुत एक्साइटिंग है दोस्तों। और ये फेज को लेकर के मुझे ये लग रहा था कि खबर कब आती है, क्योंकि आपको पता होगा ऑफलाइन मोड में अगर आप देखेंगे एचयूएल के ब्रांड जैसा ब्रांड और कोई नहीं है। और ये इनके पास इतनी ज़्यादा, मैं जब कहता हूँ ब्रांड कोई नहीं है ना, तो आप समझिए इनके पास इतनी ज़बरदस्त ब्रांड पावर है, जिस तरह से, और मैं कहूँगा जिस रूथलेसनेस से ये अपने प्राइस इंक्रीज कर पाते हैं। और कोई भी कंपनी, चाहे आप आईटीसी ले लें, आप चाहे कोई भी ले लें, भले ही मार्केट प्लेस में आप कहिए मार्केट कैपिटलाइजेशन में इन्होंने ग्रोथ की है, लेकिन एचयूएल के पास जो ब्रांड पावर है, आप समझिए ये वो ब्रांड है कोविड के समय जिन्होंने सोप के और हैंड वॉश के दाम बढ़ा दिए, मतलब they are so ruthless. As a consumer आप कह सकते थोड़ा गलत है ये, बट एज अ कंपनी अगर आप निवेशक हैं तो आपको जान के सम-, आपको ये समझना चाहिए कि ये कितने ज़्यादा आप कह सकते हैं अपने प्राइजेस को लेकर के और अपने मार्जिन्स को, मार्जिन्स की सेफ्टी को लेकर के ये कह सकते हैं आप बहुत एग्रेसिव रहते हैं। अब जब इनपुट कॉस्ट लगातार बढ़ी, इन्होंने सिर्फ एक डेढ़ महीने के अंदर दोस्तों आप कह सकते हैं अपने साबुन के, आप कह सकते हैं जो अपने प्रीमियम प्रोडक्ट्स हैं उसमें छोड़ करके, प्लस जो व्हील होता है दोस्तों उस तक में इन्होंने अपने प्राइस बढ़ाए। तो ये चीज़ वो भी बिना इस डर के कि भाई वॉल्यूम से गड़बड़ होगी या वॉल्यूम्स में चिंता होगी, इन्हें इस बात का डर नहीं होता। ये बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होकर के प्राइस बढ़ाते हैं। तो अब इन्होंने अपना फोकस किया है डी टू सी बिजनेस को लेकर के। और एग्जैक्ट अगर मैं आपके साथ चर्चा करूं, इन्होंने जो कहा है HUL eyes rupees hundred crore run rate for its D to C brand in next few months, यानी आने वाले सालों, आने वाले महीनों में, माफ़ कीजिएगा, आने वाले महीनों में कंपनी ये सोच रही है डी टू सी यानी डायरेक्ट टू कंज्यूमर, जो यानी ऑनलाइन होते हैं तमाम प्लेटफॉर्म में, वहाँ से हंड्रेड करोड़ का ये रन रेट चाहते हैं कि भाई यहाँ से सौ सौ करोड़ के धंधे हों। आप समझिए आने वाले कुछ महीनों के अंदर ये इतने ज़्यादा एग्रेसिव हैं डी टू सी को लेकर के, ठीक है। और ये बिल्कुल कर सकते हैं दोस्तों। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं आपको और कुछ फैक्ट्स बताऊँ इनको लेकर के दोस्तों। तो आप देखिए कंपनी ने इसको लेकर के, कंपनी के जो कह लीजिए टॉप मैनेजमेंट है उनकी तरफ से बयान भी आया था कि उन्होंने कुछ फ्यू हंड्रेड करोड़ इन्वेस्ट किए नैनो फैक्ट्रीज में, ठीक है। Withdraw giving the exact investment figure, इन्होंने कोई एग्जैक्ट फिगर नहीं दिया, लेकिन उन्होंने कहा the company has invested not more than a few hundred crore in its nano factories, ठीक है। <clears throat> और बात करूं अगर इनके डी टू सी ब्रांड्स की, तो मुझे लगता है आपने सुना होगा डव बेबी इन, इनका ब्रांड है, इनका love beauty and planet, simple, Dermology, Dermalogica और लैक्मे। और कंपनी का जो ट्रेसेमे है ये भी अब ऑनलाइन अवेलेबल है। और इन तमाम ब्रांड्स में आपको बता दूं लैक्मे सबसे ज़्यादा फ्रंट रनर है इसमें। लैक्मे की जो आप कह सकते हैं जो रेवेन्यू है उसका जो पूरा रेवेन्यू लैक्मे का वो थर्टी परसेंट आता है ऑनलाइन बिजनेस से। प्लस ये सबसे ज़्यादा इंस्टाग्राम में फॉलो करने वाला ब्यूटी ब्रांड है इंडिया में दोस्तों। टोटली अ डिजिटल आप कह सकते हैं ब्रांड लैक्मे। और लैक्मे जैसे ब्रांड के साथ सबसे अच्छी चीज़ क्या होती है बता दूं, हाई मार्जिन प्रोडक्ट्स है दोस्तों ये। Premium beauty product, it means a high margin product. और इसकी इतनी ज़्यादा सेल होना, आप समझिए ये कितना ज़बरदस्त और कितना पावरफुल ब्रांड है। और भी जो ब्रांड्स अब आप कह सकते हैं डी टू सी में जुड़ रहे हैं, मैंने आपको बता दिया कौन से ब्रांड के नाम बताया मैंने अभी आपको। मैंने आपको बताया कि भाई इस एच यू एल के पास ट्रेसे में जो शैम्पू आता है वो ब्रांड, शायद आपको कई लोगों को ये नहीं पता होगा, इंदु लेखा आपने नाम सुना है, ये भी एच यू एल का है। एच यू एल ने इनऑर्गेनिक कह लीजिए इसी इसकी एक्विजिशन की थी। और इसीलिए मैं कहता हूँ बड़ी मछली छोटी मछली, बड़ी मछली हमेशा जब अगर बहुत तेज नहीं जा पाती दोस्तों, छोटी मछली को निगल लेती है, खा लेती है। यही कर रहे हैं एच यू एल जैसे ब्रांड्स, ठीक है। और आगे देखिए कंपनी चाहे एच यू एल हो वो इतनी ज़्यादा फोकस है। आपको बता दूं मैं ऑनलाइन को लेकर के इनके जो ब्रांड्स है, आपने यू शॉप का नाम सुना होगा। जी हाँ दोस्तों, यू शॉप वो ब्रांड है, अब वो पोर्टल है जहाँ पे आप ऑनलाइन जाके प्रोडक्ट खरीदारी कर सकते हैं। और आने वाले समय मुझे लगता है जिस तरह से <clears throat> आपने सुना होगा रिलायंस अपने खुद का ब्रांड ला रहा है, डी मार्ट डिस्काउंटेड आप कह लीजिए डिस्काउंटेड एरिया है, तो वो उन प्रोडक्ट्स को अपने सेल्फ में जगह देता है जो डिस्काउंटेड हो। तो ऐसे में एच आने वाले समय के लिए ये तैयारी कर रहा है अपने डी टू सी बिजनेस यानी डायरेक्ट टू कंज्यूमर बिजनेस को बहुत ज़्यादा सुदृढ़ कर रहा है। और जो लोकल वेंडर्स होते हैं दोस्तों, जो लोकल शॉपकीपर्स हैं, उनके लिए उन्होंने शिखर नाम का एक ऐप, ऐप बनाया है, या कह लीजिए एक पोर्टल बनाया है, जहाँ पे जो लोकल वेंडर्स होते हैं, जो सप्लायर होते हैं, उनको डायरेक्ट आप कह सकते हैं अपने प्रोडक्ट ये सप्लाई कर सकते हैं विदाउट एनी कह लीजिए कोई भी बीच में इनके रहता नहीं है। तो ये सब चीज़ें लेकर के एच आने वाले समय तैयारी कर रहा है और मुझे लगता है ये बात एज ए इन्वेस्टर बहुत ज़रूरी है हमें जानना, क्योंकि हम अक्सर सुनते हैं कि भाई रिलायंस रिटेल अपना ब्रांड खुद लाने वाले हैं बहुत सारे प्रोडक्ट्स में, इधर डी मार्ट अपने शेल्फ में लाने वाले हैं चीज़ों को जो डिस्काउंटेड ट्रायल आते हैं, अडानी वाले अपना खुद के इनके ब्रांड्स हैं। तो ऐसे में ये ब्रांड्स क्या करेंगे? तो ये ब्रांड्स भी दोस्तों इस तरह तैयारी कर रहे हैं। और मैं आपको बता दूं एच है, this is a huge company. इनके डेबिटर डेज मैं आपको बता दूं, ये इतनी बड़ी कंपनी है, साढ़े पाँच छः लाख करोड़ की कंपनी है ये। इसके डेबिटर डेज अगर मैं गलत भी नहीं हूँ अठारह बीस दिन से ज़्यादा के नहीं है दोस्तों, और बहुत ज़्यादा वो चौबीस पच्चीस दिन, दैट्स इट. यानी इनके माल जो बिकते हैं उनके पैसे पच्-, बीस से पच्चीस दिन में वापस आ जाते हैं। कोई लगभग डेट फ्री कंपनी है दोस्तों ये, ह्यूज ह्यूज पैसे हैं इनके पास। सिर्फ कैश की बात कर रहा हूँ मैं, फिजिकल एसेट तो भूल जाएं। तो इसीलिए इतनी सुदृढ़ कंपनी है दोस्तों, इतनी मजबूत कंपनी है, इतने शानदार ब्रांड्स हैं इनके पास। और सबसे बड़ी बात, इनके पास प्राइसिंग पावर है, जहाँ पे आईटीसी जैसी कंपनियाँ हाई सिंगल मार्जिन में काम करती, सिंगल डिजिट मार्जिन में काम करती हैं, आज तक डबल डिजिट में न जा पाई एफ एम सी जी में। वहीं आप कह लीजिए जो एच है बाईस से पच्चीस के आसपास की परसेंट की मार्जिन में एंजॉय करता है ये। और अब जिस तरह से इनपुट कॉस्ट घट रही है, मुझे लगता है आने वाले कुछ एक दो क्वार्टर के बाद कंपनी शानदार रेवेन्यू जनरेट करेगी और एक नई हाइस लगाएगी। लेकिन उसके बीच में यदि कोई गिरावट होती है तो वो मात्र एक खरीदारी का मौका होगी फॉर लॉन्ग टर्म। तो यदि आपको मेरी एक छोटी सी एनालिसिस पसंद आई हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।